नए साल की शुरुआत से ही सर्दी का सितम देखने को मिल रहा है। पहाड़ी से लेकर मैदानी इलाकों तक इसका असर देखने को मिल रहा है। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश समेत देश के कई राज्यों में कड़ाके की ठंड और घने कोहरे की वजह से मौसम विभाग ने अलर्ट जारी रखा है। इस वजह से कई राज्यों में स्कूल बंद करने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। वहीं Train और फ्लाइट्स की बात करें तो इनके रूट्स डायवर्ट किए हैं। उत्तर पश्चिम और पूर्वी भारत भीषण ठंड और घने कोहरे की चपेट में है। जम्मू कश्मीर से लेकर बिहार और पंजाब, हरियाणा से लेकर पूर्वी उत्तर प्रदेश तक कड़ाके की ठंड पड़ रही है और हिमाचल के कुकुमसेरी में पारा माइनस साढ़े सात डिग्री सेल्सियस तक गिर गया है, जबकि पहलगाम की बात करें तो शून्य से ये छह दशमलव दो डिग्री नीचे रहा। पहाड़ों पर बर्फबारी के असर से राष्ट्रीय राजधानी और आसपास के क्षेत्र में भी मंगलवार को दिन भर शीतलहर चलती रही और दिन में धूप निकलने के बावजूद लोग ठिठुरते रहे। ग्रेटर नोएडा, नोएडा की बात करें तो यहाँ कड़ाके की ठंड और घने कोहरे की वजह से जनहित में दिए गए निर्देशों का अनुपालन में जनपद गौतम बुद्ध नगर में संचालित सभी बोर्डों से मान्यता प्राप्त स्कूल कक्षा नर्सरी से आठ तक के छह जनवरी तक बंद रहेंगे। छुट्टी के आदेश जारी कर दिए गए हैं। साथ ही इसका कड़ाई से अनुपालन करने के लिए भी कहा गया है। इसके अलावा दिल्ली, Rajasthan, जम्मू कश्मीर में भी इसी तरह से आदेश जारी किए गए हैं। राजधानी दिल्ली में नए साल की शुरुआत से ही स्कूल बंद करने के आदेश जारी कर दिए गए थे और 6 जनवरी तक इसका पालन करने को कहा गया। इस बार दिल्ली में विंटर वेकेशन 6 दिन के लिए है क्योंकि नवंबर के महीने में प्रदूषण की वजह से स्कूल बंद रहे थे। उत्तर भारत की बात करें तो ठंड के प्रकोप को देखते हुए यूपी सरकार ने इकतीस दिसंबर से 14 जनवरी तक के लिए स्कूल को बंद रखने के आदेश किए थे और इसके अलावा Rajasthan के कई इलाकों में कड़ाके की ठंड की वजह से 25 दिसंबर से स्कूल में छुट्टियों के आदेश जारी किए गए थे। यहाँ भी 6 जनवरी को स्कूल खोले जाएंगे। हरियाणा में 15 जनवरी तक विंटर वेकेशन रहेगा और इसके अलावा पहाड़ी राज्य जम्मू कश्मीर में सर्दी और बर्फबारी की वजह से लोगों का बुरा हाल है। स्कूल शिक्षा निदेशालय जम्मू ने सभी स्कूलों को 29 फरवरी तक छुट्टी करने के आदेश जारी किए। कड़ाके की सर्दी और कोहरे का असर ट्रेनों की आवाजाही पर भी देखने को मिल रहा है। इसकी वजह से कल दिल्ली में 26 ट्रेनें लेट हो गई हैं। राष्ट्रीय राजधानी में देरी से पहुंचने वाली ट्रेनों में भोपाल निजामुद्दीन, बेंगलुरु निजामुद्दीन, भुवनेश्वर नई दिल्ली राजधानी, रानी कमलापति भोपाल नई दिल्ली, हावड़ा नई दिल्ली दुरंतो, चेन्नई नई दिल्ली, पुरी नई दिल्ली पुरुषोत्तम एक्सप्रेस, कानपुर नई दिल्ली श्रम शक्ति, हावड़ा नई दिल्ली पूर्वा एक्सप्रेस, सहरसा नई दिल्ली वैशाली express, Rewa Anand Vihar express train शामिल रही। वहीं घने कोहरे और खराब मौसम का असर उड़ानों पर भी देखने को मिला। इसकी वजह से देश के कई जगहों पर या तो उड़ानों को रद्द किया गया या उन्हें डायवर्ट किया गया। हैदराबाद में जेएमआर हवाई अड्डे के एक अधिकारी ने बताया कि मौसम इतना खराब है और विजिबिलिटी इतनी खराब है कि इसकी वजह से आठ उड़ानों के मार्ग को हमें बदलना पड़ा है और बारह बारह उड़ानें तो हमने रद्द कर दी हैं। पिछले हफ्ते से खराब मौसम की वजह से परिचालन बुरी तरीके से प्रभावित हुआ है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।